बहुत टाइम से मैंने अपने DIY guppy pond के अंदर कोई भी fish या दूसरा कुछ ऐड नहीं किया है। मैं अभी इसी इंतजार में हूँ कि जल्दी सर्दियाँ कम हो या ख़त्म हो, फिर मैं इसके अंदर दोबारा से सभी प्लांट्स को लगाऊँ और इस pond को क्लीन करूँ पूरा। इसके अंदर का पानी उतना गंदा नहीं है, मछलियों को आप क्लियरली देख पा रहे होंगे, लेकिन साइडों में टब के किनारों पर और जितने भी मैंने प्लांट्स लगाए हैं, नीचे जो पत्थर हैं या फिर ये ड्रिफ्टवुड है, सभी जगह पे एल्गी काई फैला हुआ है। प्लेकोफिश भी बस कोने में बैठा रहता है, वो काई को उतना अच्छा साफ नहीं कर पाता है। तो आज मैं कुछ नया जीव लाने वाला हूँ और इस pond के अंदर छोड़ने वाला हूँ, ताकि इसमें जो काई ग्रोथ हो रहा है, काई का ग्रोथ हो रहा है, उसको कंट्रोल किया जाए, क्योंकि अभी सर्दियाँ तो ख़त्म नहीं होने वाली है, तब तक मुझे इस काई को कंट्रोल करना होगा। अभी फ़िलहाल अपनी गपीज़ को फीड कर देते हैं। दिन में मैं इनको दो बार खाना देता हूँ और ये बड़े चाव से खाती हैं। सभी गपीज़ हेल्दी हैं, सभी का ग्रोथ भी बहुत ही अच्छा हो रहा है, सभी का कलर्स भी बहुत ब्राइट है। और एक बच्चा जो इनके साथ रहता है वो आप देखिए इस जगह पे घूम रहा है, ये काफ़ी बड़ा हो गया है और इसकी माँ भी यहाँ पे साथ में घूम रही है, खाना खा रही है। मैं aquarium शॉप गया और वहाँ से मैंने कुछ खरीद के लाया। इसके ऊपर मैंने काफ़ी रिसर्च किया, काफ़ी जगहों पे नेट पे पढ़ा। ये काई को कंट्रोल करने में मुझे काफ़ी मदद करेगा और अगर इसने काम किया, इन जीवों ने मदद किया मेरा, तो मैं कुछ और भी ये snails खरीद के लाऊंगा। ये कॉमन snails हैं, घोंघे हैं, जो कि aquarium शॉप पे काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं। बहुत से लोग इस स्नेल को खाते भी हैं, लेकिन मैं ऐसा नहीं करने वाला हूँ। मैं जस्ट इनको अपने guppy pond के लिए लाया हूँ। ये काफ़ी मदद करते हैं काई को कंट्रोल करने में। जितना भी आप एल्गी ग्रोथ देख रहे हैं उसको ये बड़े चाव से खाते हैं, लेकिन ऐसा तो मैंने नेट पे पढ़ा है। देखते हैं कि ये snails मेरे pond के काई को कम करते हैं या नहीं, वो तो कुछ दिनों बाद ही पता चलेगा। अभी आप इन snails पे नज़र डाल लो। इन snails का जो सेल है, इनका जो खोल है, ये काफ़ी डिफॉर्म है, ऊपर से झड़ा हुआ है, कहीं कहीं से इनका जो कलर है वो भी छूटा हुआ है। ये पीले snails है, येलो snails है, लेकिन पूरा इनका बॉडी येलो नहीं है। ऊपर से काफ़ी जगहों पे सेल्स ऊपर से खरोचा हुआ जैसा रहता है ना, वैसा है। आप सोच रहे होंगे मैं इस तरह का स्नेल क्यों लाया, बढ़िया क्यों नहीं लाया, क्योंकि मेरे यहाँ पे यही मिलते हैं, यही बड़ी मुश्किल से मिल गए, वही काफ़ी है, नहीं तो ये snails बहुत कम आते हैं मेरे यहाँ पे। और इन snails का सबसे बड़ा खास बात यह है कि ये बहुत तेज़ी से ब्रीड करते हैं और ढेर सारे बच्चे देते हैं। देखते हैं मेरे यहाँ पे ब्रीड करने वाले हैं नहीं। अगर ये यहाँ पे मेरे यहाँ पे अंडे बच्चे देते हैं तो मुझे दोबारा snails खरीदने का ज़रूरत नहीं होगा। ये snails मुझे पच्चीस रुपये पीस के हिसाब से मिले। मैंने टोटल तीन स्नेल खरीदा है। आप चाहें तो तीनों का टोटल प्राइस जोड़कर कमेंट कर सकते हैं। इन snails को मैं डायरेक्ट नहीं छोड़ने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इस डब्बे के अंदर इनके लिए एक स्पेशल लिक्विड बनाने वाला हूँ। पानी के अंदर मैं कुछ दवाइयाँ मिलाऊंगा। यहाँ पे आप देखिए मैंने साफ़ पानी लिया है, क्योंकि aquarium शॉप के ऊपर जिस टैंक के अंदर ये रखे हुए थे उसके अंदर एक दो मछलियाँ मरी हुई थी, तो मुझे लगता है कि शायद उसमें कोई बीमारी वगैरह हो तो वो मेरे इस pond में ना आ जाए इन snails के थ्रू। तो इसलिए मैं यहाँ पे एंटी फंगल जो लिक्विड होता है उसको मैं डाल रहा हूँ इस पानी में। इसके साथ जो इनके सेल के ऊपर जो इनका खोल है उसके ऊपर अगर कोई पैरासाइट वगैरह या फिर कोई फंगस वगैरह होगा वो भी ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद मैंने जो जनरल मेडिसिन मैं मछलियों के लिए इस्तेमाल करता हूँ वही मैंने इसके अंदर थोड़ा डाला।
इसके बाद मैंने थोड़ा सा रॉक सॉल्ट भी इसके अंदर मिलाया और इन्हें पानी के अंदर घोल के फिर मैंने तीनों Snails को एक एक करके इस डब्बे के अंदर रख दिया। कुछ देर के लिए मैं इनको यहाँ पे रखूँगा, फिर उसके बाद ही मैं इनको शिफ्ट करने वाला हूँ। अब आप तीनों Snails का सेल देख सकते हैं, ऊपर का उनका खोल देख सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा डिसेप है, ऊपर से ढेर सारा इनका जो सेल है वो झड़ गया है। अगर आप में से किसी को पता हो कि इस झड़े हुए सेल को दोबारा से किस तरह रिकवर किया जाए तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और अगर आपको मेरे Snails पसंद आए, घोंगे पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो 20 मिनट के बाद अब मैं इन Snails को छोड़ने वाला हूँ अपने pond के अंदर, लेकिन उससे पहले मैं इन्हें थोड़ा सा हाथ से इस तरह से रब करने वाला हूँ, क्योंकि इनका जो सेल है वो काफ़ी ज़्यादा स्लिपरी है, उसके ऊपर फंगल या फिर कुछ ग्रोथ हो गया है एल्गी जैसा कुछ। एक बार मैं इन्हें अच्छी तरह से हाथों से ही रगड़ के इसी पानी में धो लूँगा, फिर उसके बाद मैं इन्हें छोड़ूंगा। तो एक एक करके इन सभी को इस तरह से हाथों से रगड़ के धो लेते हैं। अब हमारे सभी स्नेल साफ़ सुथरे और बिल्कुल रेडी हो गए हैं इस pond के अंदर जाने के लिए, अपने नए घर के अंदर जाने के लिए। तो एक एक करके मैं इन्हें यहाँ पे रख देता हूँ, बस इस तरह से आपको छोड़ देना है। ये सीधे नीचे बॉटम में जाएंगे, कुछ देर बाद ये चलना शुरू करेंगे। तो एक एक करके मैं तीनों को तीन जगह पे छोड़ने वाला हूँ ताकि ये पूरे pond में फैल जाए। ये स्नेल तो थोड़ा उल्टा ही चला गया, तो इसको मैं सीधा कर देता हूँ। आपको इस तरह से इन्हें नीचे करना है। वैसे तो ये पानी में जाने के बाद खुद ही सीधे हो जाते हैं, लेकिन मैं इन्हें एक बार सीधा कर देता हूँ। ये वाला थोड़ा उल्टा हो गया तो इसको थोड़ा सीधा कर देते हैं ताकि इसे चलने में यहाँ पे आसानी हो, ये जल्दी से बाहर घूम फिर सके निकलने के बाद। मछलियाँ भी आप देख पा रहे होंगे जाके नीचे देख रही हैं कि चेक कर रही हैं ये क्या है, क्या चीज़ हमारे pond के अंदर आ गया है। एक यहाँ पे मैंने छोड़ा इस पीछे। इस pond का पानी तो वैसे बहुत साफ़ रहता है, आप मछलियों को भी क्लियरली देख पाते हैं, साथ ही बॉटम तक भी आप देख पा रहे होंगे, सारा कुछ आपको क्लियरली दिख रहा होगा। लेकिन, लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट धूप आता है, जिससे टब के किनारों पे और बाकी जो डेकोरेशन या प्लांट्स हैं उन पे काई एल्गी ग्रोथ हो गया है। होप अगर Snails अच्छे से एल्गी को खाएंगे, अपना काम करते रहेंगे, तो जल्द ही यहाँ पे जितना एल्गी है वो धीरे-धीरे कम होने लगेगा और एक टाइम के बाद हो सकता है कि पूरा भी ख़त्म हो जाए। लेकिन सही मायने में ये Snails एल्गी खा रहे हैं, काई को खा रहे हैं, वो तो कुछ दिनों के बाद ही पता चलेगा काई का ग्रोथ को देख के। अभी ये रात का अपडेट है, ये एक स्नेल यहाँ पे ड्रिफ्टवुड पे चढ़ा हुआ है, साथ ही दो Snails यहाँ पे नीचे नीचे घूम रहे हैं। तीनों अपना मजे में है। मैं भी मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, और अगले वीडियो को देखने के लिए आप इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। Okay bye.